दोस्तो इस धर्दी पर हरे एक जीवो में कुछ न कुछ विश्यस जरूर होता है जो लोगों का ध्यान अपनी और आकर्शित करता है ऐसे में आपने कई बार जीवो के अजीव वर्ताब को भी देखा होगा जीसे देख कर यहां समझ पाना बिल्कुल मुस्किल हो जाता है कि आखिर यहां ऐसा कर क्यों रहे हैं और आखिर यह चाहते क्या है आज के इस वीडियो में मैं आपको जीवो के कुछ ऐसे ही अजीवो गरीव वर्ताब के बारे में बताने वाला हूँ जीसे देख कर आम इनसान तो क्या बैग्यानिक भी हैरान हो जाते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और हाँ दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सकाइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिसे की इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और हाँ दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें दोस्तों आप सभी को पता होगा कि चीटियां अंधी होती है यानि वो देख नहीं सकती और जब वरकर एंट भोजन की तलास में निकलती है तो अपने पीछे फेरेमोंस नाम की केमिकल छोड़ती हुई जाती है और भोजन मिलने के बाद वो वापस उसी केमिकल की मदद से अपने घर तक वापस आती है और बाकी चीटियां भी इसे ही फॉलो करती है लेकिन कभी-कभी एक वरकर एंट किसी कारण से भटक जाती है तब वह गोल-गोल घुमना शुरू कर देती है कि सायद उसे फेरमोंस मिल जाए और फिर बाकी चीटियां भी वरकर एंट को फॉलो करते हुए गोल-गोल घुमना शुरू कर देती है और इसे एंट देत इस्पारियल कहते हैं क्योंकि चीटियां अंधी होती है और इस विश्वास से उन्हें अपना भोजन और घर मिल जाएगा इस उम्मीद से ये चलती रहती है और एक खतरनाक चक्रवियू में फस जाती है और फिर एक एक करके सभी चीटियों की मौत हो जाती है स्नेक इटिंग इटसेल्फ दोस्तों आत्मत्या एक ऐसा इंसिडेंट है जिसमें इंसान खुद की ही जान ले लेता है लेकिन ऐसा सिर्फ इंसान ही नहीं करते हैं बलकि सापों में भी ऐसी हरकतों को करते हुए देखा गया है दरसल कई साप अपने आप को ही खाना सुरू कर देते हैं वे ऐसा क्यों करते हैं इसका कोई सटीक जवाब नहीं है लेकिन जब ये ऐसा करते हैं तो एक सर्कल बनाते हैं जिसे प्राचीन समय के कई अस्थलो पर देखा गया है जिसे काल चक्र कहते हैं कई वे ग्यानिकों का कहना है कि वे ऐसा भूख के भध्रम होने पर करते हैं जिसमें वे खुद के पूँच को ही खाना शुरू कर देते हैं दोस्तो कभी न कभी आपने कुटों में एक चीज नोटीस की होगी कि वे खुद के पैड को ही काटना शुरू कर देते हैं दरसल ये एक प्रकार का सिंड्रोम होता है जिसमें कुत्ते के खुद के पैर ही उन्हें तंग करने लगते हैं और उनका अपने ही पैरों पर काबू नहीं रहता है ऐसे में तंग आकर वो खुद के पैर को ही काटना शुरू कर देते हैं ऐसी घटना देखने पर एक समय के लिए आपको बहुत अजीब सा लग सकता है और आपको वो कुत्ता पागल भी लेकिन इस तकलिफ को केवल वही समझ सकता है तो दोस्तो इन सभी घटनाओं में से कौन सी घटना को आपने स्वयम अपनी आखों से देखा है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के सा सेर करें अपना कीमती वक्त देने के लिए धन्यवाद